आपको अगर एनर्जी चाहिए ना, आप थके हारे आए हो भाई, और उसके बाद आपको ये ठंडी ठंडी बॉटल मिल जाए ना, तो उससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता।
मैं केवेंटस से अलग इसलिए कहना चाहूँगा क्योंकि that's basically thick shakes, ice cream shakes.
hmm
This is cold brewed coffee. हमने अभी एक नया कॉन्सेप्ट भी इंट्रोड्यूस किया शुगर फ्री का, क्योंकि हमारे पास बहुत इंक्वायरीज आ रही थी कि हाँ शुगर फ्री भी लाओ।
हम्म
हेलो गाइज, आप देख रहे हैं पहचान फरीदाबाद और मैं हूं आपके साथ चिराग गोयल। तो यार अक्सर जब हम coffee का नाम सुनते हैं ना, तो हमारे दिमाग में आलीशान सा कैफे आता है, एक बढ़िया सी सिटिंग और वो सब। लेकिन अगर हम बात करें ना यार coffee की, तो coffee स्ट्रीट का पार्ट होना चाहिए। उसी कॉन्सेप्ट के साथ आज हम लेके आए एक बहुत ही यूनिक जगह आप लोग के लिए, एक ऐसा वेंचर जो अपने आप में coffee को जो है स्ट्रीट तक, लोगों के लोगों लोगों तक पहुंचा रहा है स्ट्रीट के द्वारा। आज हम आपके लिए लेके आए एक ऐसा यूनिक वेंचर गाइस जो coffee को लोगों के स्ट्रीट से पहुंचा रहा है, स्ट्रीट पे coffee दे रहा है। coffeewala की कहानी जानेंगे खुद coffeewala के स्टार्टअप जिन्होंने शुरू किया उनसे, और आपको दिखाएंगे कि क्या है असल में coffeewala.
हेलो गाइस, ये जो coffee का वेंचर है वो चार फ्रेंड्स ने शुरू किया था, लेकिन अभी इस टाइम सिर्फ अखिल जी हमारे साथ मौजूद हैं, उनके एक फ्रेंड। हम उनसे पूछते हैं कि उन्होंने क्या आइडिया लगाकर ये coffee का वेंचर शुरू किया और क्या थी इसके पीछे की कहानी। आ जाओ। Hello sir.
हाय।
सर, आप मुझे कहानी बता सकते हैं इस coffee वेंचर की कि मतलब आपने ये कैसे सोचा?
सो बेसिकली हम चार लोग हैं, बेस्ट फ्रेंड्स हैं सिंस सेवन ईयर्स now. मतलब हम चार लोग हैं, गौरव, मैं, अखिल, कुणाल और पीयूष। हम चार लोग हैं, उनमें से तीन चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं और एक का अपना बिजनेस है। तो बेसिकली coffee का तो आइडिया ऐसे आया कि देखो coffee जो है सबसे अपीलिंग है इस यूथ को, करेक्ट?
हम्म
तो coffee सबसे अपीलिंग है इस यूथ को, तो हमने ये सोचा कि कुछ ऐसा स्टार्ट करते हैं जो मार्केट में कुछ नया हो।
हम्म हम्म हाँ हम्म
कैफ़ेज़ तो हैं ही है मार्केट में, आप केवेंटर्स देख लो, स्टारबक्स देख लो, राइट? लेकिन coffee अगर मैं किसी को रोड पे प्रोवाइड कर सकूँ और वो भी with a very good brand, आप देख सकते हैं हमारा ब्रांड कि हमने पूरा इस पर रिसर्च करा है, तो वैसा हमने ओरिजिन कुछ सोचा था कि कुछ नया आया मार्केट में।
हम्म
तो बेसिकली यही स्टोरी है, कुछ ऐसा हार्ड एंड फास्ट नहीं है। छोटा सा यही स्टोरी था कि हमें शुरू से ही बिजनेस करना था, तो हमने उसी बेसिस पे कुछ इसमें स्टार्ट किया। क्योंकि
कभी डर नहीं लगा कि हम इतने अच्छे स्टेज पे खड़े हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हम अलग से ये चीज स्टार्ट कर रहे हैं, क्या पता नहीं चला?
देखो, हम हमारी जो एज है वो एक रिस्क टेकिंग एज है, तो उसमें हम चाहते नहीं थे कि आगे जाके हमें कुछ रिग्रेट फील हो कि हमने ये नहीं किया जो हम करना चाहते थे लाइफ में।
हाँ हाँ। हम्म।
हमारा बिजनेस एक मेन गोल था कि हमें बिजनेस ही करना है, तो ठीक है कि उसी चीज़ को हमने सोचते हुए आगे इसमें कंटिन्यू करा है और पूरा अपना देते हैं, पूरा मेहनत पूरा टाइम इसमें देते हैं, चाहे be it at three at night, चाहे जो भी हो, रात को पूरा टाइम लगा के देते हैं, ताकि इस चीज़ में कोई कमी ना कमी ना रहे कस्टमर को लेकर।
सर कितने महीने हो गए इसको शुरू हुए?
देखो, ये अट्ठाईस मार्च को स्टार्ट किया था हमने, लेकिन सिंस लॉकडाउन ये थोड़ा सा हमने टेम्परेली शट डाउन किया था, तो उसके बाद से हमने बीस दिन हो गए हैं अभी स्टार्ट करे हुए, तो basically going on good right now.
मतलब आप अच्छी चीज दे रहे हो, कम दाम में दे रहे हो।
देखो, हमारी बिल्कुल आपकी बात एकदम ठीक है, मैं इसलिए ये बोलना चाहूँगा क्योंकि हमारे जो डिफरेंट है प्रोडक्ट में वो ये है कि फ्रेशनेस डेली बनती है किचन में। sector sixteen में हमारा ऑफिस है, डेली हम बनाते हैं, मैनुअली बनाते हैं। हमारा जो फॉर्मूला है प्रोप्राइटरी फार्मूला, हमने जो coffee बीन्स प्रोसेस करवाई हैं, हमारा खुद का प्रोप्राइटरी रेसिपी है एक, वैसा हम देते हैं। ताकि हमने अभी एक नया कॉन्सेप्ट भी इंट्रोड्यूस किया शुगर फ्री का, क्योंकि हमारे पास बहुत इंक्वायरीज आ रही थी कि हाँ शुगर फ्री भी लाओ, ठीक है, तो उसको भी हमने एक मतलब दो महीने के अंदर अंदर इम्प्लीमेंट करके हमने एक नया प्रोडक्ट आज इंट्रोड्यूस ही कर दिया है।
हम्म
तो आज हमारे पास सैम्पल्स आए हैं इसके, तो आप लोग भी ट्राई <laughs> करिएगा बिल्कुल। तो वैसे ही कुछ है। अब मैं केवेंटर से अलग इसलिए कहना चाहूँगा क्योंकि that's basically thick shakes, ice cream shakes, this is cold brewed coffee.
hmm.
मैं सबसे ज़्यादा क्लियर करना चाहूँगा, ये कोल्ड ब्रूड coffee है, this is not a thick shake. सबसे जो और मेन चीज़ है, नो प्रिजर्वेटिव्स are added. कई लोग होते हैं जो कोल्ड ब्रूड coffee में कुछ और यूज़ करते हैं, not milk.
That's good. Hmm hmm.
हम लोग टोन मिल्क यूज़ करते हैं, फ्रेश एकदम डेली लाके, and its shelf life is three days. तो अगर आपको पीना है तो that's perfectly fine for you, कोई प्रिजर्वेटिव नहीं, कोई केमिकली प्रोसेस नहीं, कुछ नहीं, सब कुछ नेचुरल है। तो ये बेसिकली हमारा आइडिया है।
तो आपने सुना, उन्होंने बोला है कि बहुत प्योर है और बहुत मेहनत से उन लोगों ने ये शुरू किया है। मैं इसको पक्का टेस्ट करने वाली हूँ, मैं ऑलरेडी बहुत एक्साइटेड हूँ और मेरे साथ चिराग भी है, मैं उसको भी बोलूँगी कि टेस्ट करे उसको, क्योंकि बहुत coffee का शौक भी है। अब मैं आपको सच में बताती हूँ इसका टेस्ट कैसा है, ठीक है। बहुत यम है यार, मतलब जैसी coffee मुझे पसंद है ना, स्ट्रॉन्ग, मीठा, बहुत नॉर्मल, वही है। सच में बहुत यम है। गाइस मैंने कहीं बहुत जगहों की coffee पी है, उसमें ना क्या होता है, कड़वा कड़वा सा टेस्ट आता है, लेकिन सच में जैसी coffee मैं पीती हूँ मुझे सेम वैसी ही coffee यहाँ पे मिली है।
आगे से स्टारबक्स नहीं जाऊंगी, coffee वाला पे आऊंगी।
तो गाइज मैंने ले लिया यार यहाँ की बेस्ट सेलिंग coffee जो है इनकी हेजलनट है, तो इसे मैं टेस्ट करने जा रहा हूँ और देखते हैं भाई ये क्यों इतनी बेस्ट सेलिंग जो इसको बोलते हैं यहाँ पे वो क्यों है। ऊपर से मैं एक बात और कहना चाहूंगा यार, ये शेक नहीं है, शेक्स बहुत थिक होते हैं प्लस में गाढ़े होते हैं, ये ब्रूड coffee है, जैसा सर ने भी हमें बताया था, brewed coffee, brewed cold coffee है ये। तो इससे वो शेक वाली उम्मीद मत करना। ये देखो बहुत आसानी खुल गया, प्लस में यार ये बॉटल भी मिलेगी फैंसी, कितनी बढ़िया बॉटल है यार, इसको घर पे भी आप यूज कर सकते हो बहुत आराम से। तो इसको जरा मैं, ये देखो पहले एकदम फ्रेश लग रही है एकदम, और काफी मतलब ठंडी तो है ही, रिफ्रेशिंग भी लग रही है देखने में, तो स्मेल भी काफी अच्छा करे, काफी अच्छा एरोमा आ रहा है इसमें से। तो इसको आप फटाफट से टेस्ट करते हैं। नाइस, इसका बहुत अच्छा टेस्ट है यार। coffee का जो फ्लेवर है वो तो आ ही रहा है, साथ में जो हेजलनट का इसमें जो टच है, जो हेजलनट का अलग एक फ्लेवर है। देखो मैंने हेजलनट ना आज तक सिर्फ न्यूटेला में खाया, तो उसके जैसा टेस्ट है, कुछ कुछ कहूंगा सिमिलर, लेकिन बहुत ज्यादा रिफ्रेशिंग है, बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है। और आपको अगर एनर्जी चाहिए ना, आप थके हारे आए हो भाई, और उसके बाद आपको ये ठंडी ठंडी बॉटल मिल जाए ना, तो उससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता। और बेस्ट पार्ट पता है इसका क्या है, इसका प्राइस भाई, मतलब इतने इतने महंगे महंगे मिलते हैं भाई ये, मैं सही बता रहा हूँ, सिक्सटी रुपीज में this is worth it भाई, this is absolutely worth it, मैं आपको बता नहीं सकता। और ये बहुत ही ज्यादा रिफ्रेशिंग है, बहुत ही ज्यादा एनर्जी देने वाला है आपको, और टेस्टी तो है ही। तो यार हमने यहाँ पे ये जो coffeewala का पूरा जो अभी शूट किया आप लोगों के लिए, हम ये एक नई चीज लेके आए हैं, पहचान एक्सक्लूसिव है ये भी चीज। और ये जो पूरा कॉन्सेप्ट मुझे इसलिए अच्छा लगा, एक जो कन्वेंशनल हम लोगों ने बनाया हुआ है कि एक कैफे में बैठ के बड़े एक्सपेंसिव सी जगह बैठ के एक कप coffee पीते हो, that is not it. Coffee जो है घर घर का पार्ट है, स्ट्रीट का पार्ट है, लो हर हर किसी के लिए coffee है। तो कोई भी आए तो coffeewala जो है एक ऐसी चीज आप लोग को दे रहा है कि आप जो है बहुत आसानी से उस चीज को एक्सेस कर सकते हो।
ये सच में बहुत रिफ्रेशिंग है। इस टाइम बहुत गर्मी है और मैं रेफर करूंगी कि यहाँ पर आओ और coffee वाले की coffee.
और ऐसी वीडियोस के लिए देखते रहे Pehchan Faridabad. Make sure that you like, comment और Share कर देना इस वीडियो को सभी तक। Thank you.
Thank you.